नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 03 May 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी दैत्य गुरु को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज शुक्रवार है, वैशाख मास कृष्ण पक्ष की आज दशमी तिथि है जो रात्रि ग्यारह बजकर के चौबीस मिनट तक है और इसके पश्चात एकादशी है। शतभिखा नक्षत्र है, ब्रह्मयोग वणिज करण है। बात हुई पंचांग की। चंद्रमा आज कुंभ राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के उनतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इक्कीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, पंचक आज भी जारी है। खोलिए अपनी जन्म कुंडली को और मिला लीजिए आज का दिव्य महासूत्र। बुध और शनि से कितने घर आगे अथवा पीछे हैं आपकी जन्म कुंडली में मंगल। यूं समझ लीजिए कि सब कुछ आपके लिए आसान है। एक ऐसे अभेद्य सुरक्षा कवच से घिरे हैं आप कि जब जब आपको आपका शत्रु पीड़ित करेगा तब तब आपका भाग्योदय होगा। जी हां, ऐसा ही होगा। बेहद अद्भुत और दिव्य सूत्र है आज का। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की।
शुक्र और सूर्य युति बनाकर मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं गुरु वृषभ में। केतु का संचरण कन्या में है और शनि चंद्रमा युति बनाकर कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। बुध, राहु और मंगल ये तीन ग्रह युति बनाकर मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। ये है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में गजकेसरी योग भी है और गोचर कुंडली में विषयोग का भी निर्माण है। राहु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं, बाकी की ये ग्रह स्थितियां आपको किस तरह से प्रभावित करने वाली हैं। शुक्रवार का दिन सौम्यवार है ये और राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है। कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप, कौन सा स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 8 मई दिन बुधवार, गंगा आदि नदियों में स्नान दान की अमावस्या है, बाकी उस दिन कोई और शुभ मुहूर्त नहीं है। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के आपको चलूं उससे पूर्व जानकारी दे दूं, यदि आप मुझसे मिलना चाहते हैं हैदराबाद और बेंगलोर में तो 7 और 8 मई को मैं हैदराबाद में हूं, तो वहीं 9 और 10 मई को मैं बेंगलोर में हूं। आप इन दोनों ही शहरों में मुझसे मुलाकात कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर एक बार संपर्क कर लीजिए। यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिषी बनना चाहते हैं, अपना प्रोफेशन बनाना चाहते हैं ज्योतिष को, बिल्कुल बना सकते हैं। ये बेहद आसान है और ज्योतिष आपको बेहद आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ एक लिंक मैं आपको दे रहा हूं, बहुत आसानी से आप इस प्लेलिस्ट के सभी वीडियोज एक एक करके देखिए, चाहे तो डाउनलोड कर लीजिए, इसके लिए कोई शुल्क आपको नहीं देना। ये सारे वीडियोज एक एक करके देख लीजिए और विश्वास मानिए आप ज्योतिषी बन जाएंगे। ये सब एक से बढ़कर के एक अपने आप में ज्योतिष के अद्भुत सूत्र हैं। ये आपके लिए निःशुल्क उपलब्ध है, आप इसका फायदा अवश्य उठाइए। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों जरा गौर प्रिय दर्शकों जरा गौर करके देखिए और समझने का प्रयत्न करिए कि जीवन में आपके जब जब परेशानियां आए, जब कोई आपको दबाने का प्रयत्न करे, जब आपका शत्रु आपको प्रताड़ित करे, जब आपका कोई हक मार ले, जब आपसे कोई आपका अपना हक छीन ले, और तब तब आपका भाग्योदय हो, इससे बेहतर क्या चाहिए आपको? देखिए अपनी जन्म कुंडली में और देखिए कि कहां बैठे हैं बुध, और जहां बैठे हैं बुध वहां से कितने घर आगे या पीछे हैं मंगल। यदि बुध से मंगल तीन घर, पांच घर, दस घर या ग्यारह घर आगे हों, यानी जहां बुध बैठे हैं वहां से तीन घर आगे गिन लीजिए, या तो मंगल यहां पर हो, पांच घर, दस या ग्यारह भाव आगे हों। वैसे ही जन्म कुंडली में जहां शनिदेव बैठे हैं तो शनिदेव के साथ ये वाला सूत्र जरा समझना जरूरी है। शनिदेव के साथ यानी जिस भाव में शनिदेव हो वहीं शनिदेव से चार घर आगे, शनिदेव से सात घर आगे, यानी आमने सामने का संबंध, शनिदेव से आठ घर आगे, शनिदेव से नौ घर आगे, शनिदेव से दस और ग्यारह घर आगे। प्रिय दर्शकों, इस सूत्र को मैं समझाना चाहूंगा। जैसे मैंने अगर कहा कि शनिदेव के साथ चौथे का संबंध बताया, सातवें का, आठवें का, नौवें का, शनिदेव से दस घर आगे या ग्यारह घर आगे मंगल हो। गौर करिए, ज्योतिष में एक रूल है कि अगर जन्म कुंडली के छठे आठवें भाव में मंगल हो और ऐसे मंगल पर शनिदेव की दृष्टि पड़ जाए तो ये भयंकरतम दुर्घटना का योग बना देता है। आप इस योग के बारे में जानते हैं, ये भी जानते हैं कि शनि और मंगल का दृष्टि संबंध बन जाए तो ये विस्फोटक योग होता है। तो इन स्थितियों में कई जगहों पर विस्फोटक योग भी बनेगा, दुर्घटना का भी योग बनेगा। तो सवाल ये उठता है कि ये योग दुर्घटना के रूप में देखा जाएगा, विस्फोट के रूप में देखा जाएगा, या जातक के विशेष प्रबल भाग्योदय के रूप में देखा जाएगा। अब ये ध्यान पहले रखिए कि इस सूत्र में भाग्योदय शब्द तब जुड़ा हुआ है जब आपको कोई पीड़ित करे। बड़ा तर्क है इसमें कि अगर आपको कोई पीड़ित नहीं करता, आपको कोई दबाता नहीं है, याद रखिए कि ये सूत्र जो बन रहा है वो मंगल से बन रहा है, बुध और शनि से संबंधित मंगल से बन रहा है, और मंगल ज्योतिष शास्त्र में एनर्जी है, उत्साह है, पराक्रम है, पुरुषार्थ है। तो जब जब आपका कोई शत्रु आपका अपना ही हो सकता है, जब आपके जीवन काल में संघर्ष भरेगा, परेशानियां डालेगा। एक बात और, ये तो हो गया एक आम शत्रु की चर्चा। मान लिया जाए हम अपने कार्यक्षेत्र में किसी न किसी कारण से परेशान रहते हैं, हम अपने जीवन काल में अपने ग्रोथ न हो पाने को लेकर के परेशान रहते हैं, तो हाँ ये तय है कि जब जब आपके जीवन काल में परेशानियां आएंगी, शत्रु जितना ही आपको पीड़ित करेगा, परेशानियां जितना ही आपको पीड़ित करेंगी, उतना आपका ग्रोथ होगा। और मैं फिर से पीछे एक बार चलना चाहता हूं और बताना चाहता हूं, जी हाँ, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि इस सूत्र में जब शनि मंगल का संबंध एक साथ होगा तो यह विस्फोट की स्थिति होगी, शनि मंगल का जब दृष्टि संबंध होगा तब भी यह विस्फोट की स्थिति होगी, और अगर छठे आठवें से यह संबंध बनेगा तब यह दुर्घटना का संबंध भी बनाएगा। लेकिन इसके बावजूद इस सूत्र में यह कहीं नहीं कहा मैंने कि दुर्घटना की स्थिति नहीं बन सकती, हो सकती है। लेकिन यह मुद्दा है कि जब जब आप परेशानियों में पड़ेंगे, शनि मंगल बुध के साथ तो ऐसा कुछ होता नहीं, शनि के साथ होगा तो आपका विकास, ग्रोथ जबरदस्त रूप से होगा, अकल्पनीय होगा, अकल्पनीय होगा।
हाँ, इस योग में जब छठे आठवें का संबंध होगा तो दुर्घटना और दुर्घटना में परेशानी भी। प्रिय दर्शकों, शनि मंगल के संबंध के बारे में एक और चर्चा है। मैं हमेशा कहा करता हूं कि ऐसे लोग जन्मजात टेक्निकल माइंडेड हो जाते हैं, इनका दिमाग इतना तीव्र और तीखा हो जाता है, नुकीला हो जाता है कि जहां किसी और को आम मार्ग न दिखाई पड़ रहा हो वहां इनको मार्ग दिखाई पड़ने लगता है। फलतः हम कह सकते हैं कि जब जब आपके जीवन काल में ऐसा कोई आएगा जो आपका हक मारे, आपका हक छीने, समझ लीजिए आप उतने ही बलवान होंगे, आपका भाग्य उतना ही साथ देने लगेगा और देखते ही देखते आप वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी आपने कभी कल्पना भी न की हो। लेकिन याद रखिएगा, अगर शनि मंगल का वैसा संबंध है तो दुर्घटना योग भी है, उसके लिए अलग से जतन और उपाय करने होंगे। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज लाभ भाव में है और ये चंद्रमा राहु के नक्षत्र में है। पितरों का विशेष प्रभाव है आपके ऊपर, आपके पितृ आज आप पर विशेष प्रभाव रख रहे हैं। पितरों के नाम से आज ब्राह्मण को अन्नदान अवश्य कर दीजिएगा, ये आपके लिए बेहद श्रेष्ठ फल प्रदायक होगा। तो ये उपाय आप करिए, आज का दिन श्रेष्ठ फलदायक बन जाएगा, लाभ की स्थिति होगी, प्रसन्नता महसूस होगी, संतुष्टि महसूस होगा। और जो भी आपके अपने लोग हैं, जो आपके भरोसेमंद लोग हैं, जो आपके विश्वास पात्र हैं, वो आपको पूरा सहयोग देंगे। आज मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी और सबसे जरूरी बात जिसका आपको ख्याल रखना है, नकारात्मक विचार मन में मत आने दीजिएगा। आमदनी में बढ़ोतरी के साफ योग दिखाई पड़ रहे हैं, हालांकि खर्च में भी वृद्धि होगी क्योंकि तीन तीन ग्रह गोचर कुंडली में आपकी राशि से बारहवें में संचरण करें, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं। जब इनकम अच्छा हो तो व्यय से क्या दिक्कत। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा, कार्यस्थल पर सहयोग मिलेगा, पर कोई भी फैसला जल्दबाजी में मत करिए। विशेष करके अगर आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो कोई भी फैसला अकेले मत लीजिएगा और एक काम निपटे इसके बाद ही दूसरे काम में हाथ डालिए। गोचर कुंडली की में चंद्रमा की स्थिति बिल्कुल आपके पक्ष में है। राहु के नक्षत्र में संचरण करें, चंद्रमा आपको सीधा सहयोग करने वाले हैं। हालांकि इसका कुछ दुष्प्रभाव भी निकल करके आएगा। यह दुष्प्रभाव आपको आपके प्रेम संबंध में दिखाई पड़ेगा। प्रेमी से किसी न किसी बात को लेकर के अनबन, आपके मन में भी कोई गलतफहमी उत्पन्न हो सकती है। मेरी सलाह है, कहीं उलझें उससे पहले परिस्थितियों को भली भांति समझ लीजिएगा। किसी के ऊपर टीका टिप्पणी करना, संशय, उंगली उठाना, इससे पहले परिस्थितियों को समझिए। किसी बात को लेकर के मन में संशय है, कंफ्यूजन है, तो बातचीत करके उसको दूर करने का प्रयत्न करिए। आक्रामक मत होइए, क्रोध मत करिए, नहीं तो ज्यादातर काम आपके बिगड़ेंगे।
जीवन साथी के स्वास्थ्य में चिंता दिखाई पड़ रही है। जीवन साथी हड्डियों और जोड़ों के दर्द, नसों से संबंधित परेशानियां दिखाई पड़ रही हैं। तो ये विद्यार्थियों की बात करूं तो सफलता मिलेगी। आप बस एक ही मूल मंत्र याद रखिए, आलस्य से आपको बचना है। आलस्य आज आपको नुकसान में डाल सकता है, दिन खराब कर सकता है। लकी अंक आपके लिए आज सात, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। निवेश इत्यादि करते हैं अवश्य करिए। वृषभ के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज दसम में है। ये चंद्रमा आज राहु के प्रभाव नक्षत्र में है और आप राहु के ही प्रभाव में हैं। बढ़िया है दिन। प्रातःकाल मध्यमा उंगली से ना काजल का टीका अपने नाभि पर लगा लीजिएगा। पूर्व के जितने किए कार्य हैं उससे भी फायदा मिलेगा और कोई नया कार्य करने की सोच रहे हैं वो भी आपका बनेगा। धन लाभ की विशेष स्थिति बनेगी। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। राजनीतिज्ञों के लिए बढ़िया स्थिति बन रही है ये। शांत होकर के कोई काम करिएगा, गुप्त गुप्त रूप से काम करिए और अपनी योजनाएं किसी को भनक भी मत लगने दीजिए। कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। बाकी देखा जाए तो दिन अच्छा है आपके लिए। अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों को करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। तो कुल मिलाकर के दिन अच्छा है। जो भी आपके जरूरी काम है उन पर ध्यान दीजिए और एक समय में एक से अधिक काम भी हो तो कर लीजिए। आज थोड़ा जोखिम उठाइए, बहुत अधिक आलस्य नहीं चाहिए। आलस्य से आपको बचना है। कोई महत्वपूर्ण कार्य जो आपका बहुत दिनों से नहीं बन पा रहा था वो बनेगा। बाकी परिवार के साथ अच्छा समय आपका बीतने वाला है। परिवार के लोगों से सहयोग मिलेगा। धन संबंधी मामलों में यदि कहीं कोई परेशानी थी तो वो परेशानी दूर होगी। प्रेमियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। प्रेम संबंध में मतभेद की स्थिति उत्पन्न हो गई थी वो दूर होगी। और वही बात यदि विद्यार्थियों की करें तो बढ़िया रहने वाला है दिन। बस इतना ध्यान रखिएगा कि एकाग्र होकर के और एक ही विषय पर फोकस करिए, ये आपके लिए ज़्यादा जरूरी है। स्वास्थ्य के मामले में बदन दर्द और मामूली बदन दर्द की शिकायत है, बहुत कोई चिंता की आवश्यकता नहीं है। लकी अंक आपके लिए दो और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप करिए। मिथुन के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से नवम में, राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और शुक्र के विशेष प्रभाव में है आप। बढ़िया है दिन। चांदी के पात्र से जल पीजिए और हो सके तो गाय को आज आटे में थोड़ा शक्कर मिलाकर के खिलाइएगा। देवी की आराधना से भी विशेष फायदा मिलेगा। स्त्री वर्ग के सम्मान से भी आपको विशेष फायदा मिलेगा। दिन की शुरुआत से लेकर के दिन के अंत तक स्थिति हर तरह से आपके पक्ष में है। जो भी काम आप लेंगे हाथ में सब आसानी से निपटते चले जाने वाला है और समय समय पर आपको सपोर्ट भी मिलता रहेगा। कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। धन लाभ के नजरिए से भी आज का दिन बहुत बढ़िया है और योजनाबद्ध ढंग से काम करिए। जो काम जैसा आपका चल रहा है उसको चलाइए, बढ़िया है, फायदा मिलने वाला। कोई बड़ा बदलाव करने की सोच रहे हैं, ऐसी जरूरत महसूस हो रही है तो कर सकते हैं। लोगों से मुलाकात के लिए दिन बहुत बढ़िया है। मीटिंग इत्यादि के लिए दिन अच्छा है। अचल संपत्ति से संबंधित मकान, भूमि, प्लॉट से संबंधित कार्यों को करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। आज किसी फंक्शन, पार्टी इत्यादि में जा रहे हैं तो बस इतना ध्यान रखिएगा कि खान पान पर जरा नियंत्रण रखना है, क्योंकि बाद में अपच या पेट से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है, तो सावधानी के साथ। और पार्टी इत्यादि में हो, कहीं सम-, समाज में हो, सामूहिक जगह पर हो तो बहस इत्यादि से दूर रहिएगा।
बाकी जीवन साथी से किसी बात को लेकर के यदि अनबन हुई है तो उसे ठीक करने की जिम्मेदारी आपकी है। विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। निवेश करें आप। कर्क के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से अष्टम में, राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण बुध के प्रभाव में है। आप दिन को सावधानी पूर्वक बिताना है। प्रातःकाल हरा मूंग पक्षियों को दीजिए और साथ ही साथ गणेश जी के मंदिर में जाकर के दर्शन कराइए। हो सके तो दस ग्राम कपूर भी दान कराइएगा। मन को नियंत्रित रखना बेहद आवश्यक है। कोशिश लगातार करते रहनी होगी, तब जाकर के सफलता मिलेगी। कार्यक्षेत्र में अनबन की स्थिति है, करियर को लेकर के चिंता दिखाई पड़ रही है और सबसे बड़ी बात, सोचे हुए काम वक्त पर पूर्ण न हो पाने के कारण भी मानसिक अशांति बढ़ेगी, तनाव बढ़ेगा, गृह कलह की स्थिति भी दिखाई पड़ रही है। हालांकि एक अच्छी बात यह है कि जीवन साथी से आपको सहयोग मिलेगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन साधारण है। हालांकि पार्टनरशिप में आप व्यापार करते हैं तो ठीक है दिन। अनजान लोगों से जरा सावधान रहिएगा। आंख बंद करके किसी पर भरोसा मत करिए, नहीं तो बड़ा धोखा हो सकता है। अति उतावलापन, जल्दबाजी में लिए गए निर्णय से नुकसान होगा। और कहीं घूमने इत्यादि गए हैं बाहर कहीं जगह पर तो सावधानी बरतिएगा। आपके सामान के खो जाने या चोरी हो जाने की भी संभावना बन रही है। तो वही बात यदि आपके दाम्पत्य जीवन की करें तो यहां पर स्थिति मधुर है। विद्यार्थियों को आज चिंता रहेगी, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी है, खान पान पर ध्यान देना होगा। मसालेदार चीजों का आज आपको बहुत ज्यादा सेवन नहीं करना, इससे पेट से संबंधित परेशानी उत्पन्न हो सकती है। लकी अंक दो और लकी कलर आपके लिए आज हल्का पीला है, निवेश आप ना करें। सिंह के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का जो संचरण है वो आपकी राशि से आज सप्तम में है। ये चंद्रमा आज राहु के नक्षत्र में है। पितरों का विशेष प्रभाव, पितरों की विशेष कृपा है आपके ऊपर। पितृभ्यो नमः इस मंत्र का जप करिए और स्नान आदि से निवृत्त होकर के पूजन करके और आपका जो नित्य का पूजन है, ब्राह्मण को आज मंदिर में या कहीं भी आपके पुरोहित इत्यादि हो तो उनको सूखा अन्न या अन्न दान करिए, इससे विशेष फायदा आपको मिलेगा। किसी रिश्तेदार के यहाँ जाना चाह जाने वाले हैं तो जा सकते हैं। किसी रिश्तेदार की मदद से विवाह से संबंधित यदि आपकी कोई परेशानी है, बातचीत नहीं बन पा रही थी तो, तो ये काम आपका बनेगा। समाज में जान पहचान बढ़ाने का मौका आपको मिलेगा। कोई शुभ सूचना आपको मिलेगी। जीवन में कोई बड़ा परिवर्तन होने वाला है। ये ऐसा परिवर्तन होगा जो आपकी इच्छा के अनुरूप होगा। खर्च पर अपने नियंत्रण रखिए। किसी भी तरह के तनाव विवाद से जितना हो सके खुद को दूर रखिए। और सबसे जरूरी बात, अपनी जिम्मेदारियों का आपको सही ढंग से निर्वहन करना होगा। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा है। व्यापार में किसी तरह की कोई परेशानी थी, पार्टनर के साथ अनबन की स्थिति उत्पन्न हो गई थी तो वो दूर हो जाएगी। बाकी आज का दिन आपको सफलता देने वाला है। गोचर कुंडली में सप्तम के चंद्रमा की स्थिति को देखें तो ठीक है। जीवन साथी को जोड़ों या नसों से संबंधित परेशानी है तो उनका विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और हां, जिस काम में आपका मन न लगे उस काम को छोड़ दीजिए। दूसरा, दूसरों के झगड़े में अपना समय खराब मत करिए। और लव लाइफ के दृष्टिकोण से देखें तो ठीक है, प्रेमी की भावनाओं का आपको सम्मान करना होगा, प्रेमी को समझने की कोशिश आपको करनी है। विद्यार्थियों को कोई अच्छी खबर मिलने वाली है। आपने पूर्व में अगर कोई परीक्षा इत्यादि दे रखी थी तो समझ लीजिए उससे संबंधित कोई शुभ सूचना आपको मिलने वाली है। और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो वैसे तो सब कुछ ठीक है, मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं, ध्यान रखिए। लकी अंक तीन और लकी कलर आपके लिए आज हल्का पीला है। निवेश अवश्य करिए। कन्या के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से षष्ठ में और राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण गुरु के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं। आप घर के आसपास किसी सिद्ध संत की समाधि है तो जाकर के वहां दर्शन करिए। हो सके तो समाधि पर आज हलवे का भोग लगाइए और वहीं पर वितरित कर दीजिए, बहुत अच्छा होगा। विशेष करके नौकरी में स्थानांतरण या प्रमोशन के लिए प्रयत्नशील हैं तो सफलता मिलेगी। इससे संबंधित कोई अच्छी खबर आपको मिल जाएगी। हालांकि पूरे दिन पूरी तरह से एक्टिव रहने वाले हैं, जो भी बड़ा फैसला करना है कर सकते हैं। सभी विकल्पों पर विचार करिए और फैसला लीजिए। जोखिम भरे कार्यों को करने के लिए भी आज का दिन ठीक है, परंतु कर्ज ले सकते हैं, देना नहीं है। अगर देना जरूरी है तो अभी एक दो दिन रुक जाइए। क्रोध पर अपने नियंत्रण रखिए और जहां तक हो सके सबके साथ सामंजस्य बिठा करके चलिए। बाकी दिन आनंद देने वाला है, कहीं कोई चिंता नहीं। यात्रा बस थोड़ी सावधानी के साथ करिएगा। किसी पुराने परिचित से मुलाकात होने वाली है और किसी पुराने परिचित के सहयोग से विशेष धन लाभ होने वाला है। साझेदारी में काम करते हैं तो यहां भी आपको फायदा मिलने वाला है। बाकी सब तरह से दिन ठीक है। पैसों के मामले में थोड़ी सावधानी बरत लीजिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर के अनबन या बहस न हो, इस बात का ख्याल रखना है। विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा है। सीनियर से आपको मदद मिलेगी, दोस्तों से भी आपको मदद मिलेगी। और स्वास्थ्य के मामले में बस इतना ही है कि वाहन इत्यादि चलाते समय जरा सावधानी बरत लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज एक और लकी कलर आपके लिए आज हरा है। निवेश आप अवश्य करिए। तुला के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज पंचम में होना, राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और आपके कुल देवता या कुल देवी का विशेष प्रभाव आपके ऊपर रहने वाला है। अपने कुल देवता या कुल देवी के नाम से, अगर आप नाम नहीं जानते तो बस मन में ध्यान कर लीजिए। कुल देवता के रूप में हनुमान जी, शिव जी का ध्यान कर लेना चाहिए। देवी के रूप में मां भगवती जगदम्बा का ध्यान कर लेना चाहिए। घी का दिया प्रज्वलित कर दीजिएगा, बस इसी से आपका दिन बन जाएगा। कोई अच्छी सूचना मिलेगी, जो भी महत्वपूर्ण कार्य होंगे वो भी होगा और सभी काम समय से पहले ही पूर्ण हो जाएंगे। बल्कि किसी समस्या से जूझ रहे थे, परेशान थे तो उसका भी समाधान मिल जाएगा। बाकी दिनचर्या आपकी ठीक दिखाई पड़ रही है, किस्मत का साथ मिलेगा। जो भी अवसर आपको मिल रहे हैं उस अवसर का आपको लाभ उठाना चाहिए। जरूरत पड़ने पर मदद आपको मिलेगी। व्यवसायियों के लिए आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। व्यवसाय में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। और सबसे जरूरी बात, योजनाबद्ध ढंग से काम करिए, फायदा मिलेगा। व्यापार से संबंधित कोई महत्वपूर्ण फैसला लेना है तो ले सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। बाकी सबसे जरूरी चीज जो है आपके लिए वो है मेहनत। अधिक से अधिक मेहनत करिए। जितना अधिक प्रयत्न करेंगे, पुरुषार्थ करेंगे, मेहनत करेंगे, उसका उतना ही सकारात्मक परिणाम आपको मिलेगा। राजनीति के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। वाहन इत्यादि चलाते समय आपको भी सावधानी बरतनी होगी। और संतान पक्ष से वैसे तो कोई खुशखबरी मिलने वाली है, परंतु यदि आपके घर में बच्चे इतने बड़े हैं कि वाहन इत्यादि चलाते हैं तो उनको सावधानी, सावधान कर दीजिएगा, चोट चपेट उनको वाहन से लग सकता है। बाकी जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा, दाम्पत्य जीवन में खुशहाली दिखाई पड़ रही है और विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। तो कुल मिलाकर के देखें तो तुला के जातकों के लिए हर तरह से दिन बढ़िया है। स्वास्थ्य के मामले में पुराना रोग या मौसमी बीमारी आपको परेशान करेगी, ध्यान रखिएगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है और निवेश भी आप करिए। वृश्चिक के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज चतुर्थ में संचरण, राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है और शुक्र के प्रभाव में है आप। आप दो तीन काम आज करिए। पहले तो स्नान के जल में इत्र मिलाकर के उस जल से स्नान करिए और एक गुलाब जल की शीशी देवी के मंदिर में जाकर के अवश्य दान कराइए। सफेद रंग का वस्त्र भी आप धारण करिए, इत्र का इस्तेमाल करिए, इससे भी आपको फायदा मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि आज आपका कोई पुराना मित्र आपके लंबे समय से रुके कार्य को पूर्ण कराने में सहयोगी होगा। कहीं पैसा फंसा हुआ था तो किसी मित्र की मदद से आपका वो पैसा वापस आएगा। एक अच्छी बात यह है कि आज का दिन आपको सुकून, शांति प्रदान करने वाला है। परंतु एक बात का आपको ख्याल रखना है, कहीं भी रहिए, समूह में है, समाज में है, तो दूसरों की बातों को जरा गंभीरता से सुनिए। अपनी बात किसी पर थोपने की कोशिश मत करिए। बाकी दिन अच्छा है, लाभ देगा। नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो सफलता मिलेगी। पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयत्नशील हैं तो काम बनेगा। कहीं कोई इंटरव्यू है, कोई परीक्षा है, दे सकते हैं, सफलता मिलने वाली है। करियर से जुड़ी कोई खुशखबरी मिलेगी और कई दिनों से चली आ रही परेशानी, निराशा की स्थिति खत्म होगी। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन फायदे वाला है। आपको अपने काम पर विशेष रूप से ध्यान देना है, अपनी जिम्मेदारियों की अनदेखी नहीं करनी और घर के वातावरण को भी आपको विशेष ध्यान में रखना है। घर का माहौल खराब ना हो। बाकी जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव देने और लेने दोनों के लिए दिन अच्छा है। विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता मिलेगी और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं। श्वास जन्य रोग और कफ जन्य रोग की संभावना है तो इसका ख्याल रखना है आपको। लकी अंक नौ, लकी कलर केसरिया है। निवेश करिए, सफेद रंग का भी इस्तेमाल आप करिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। धनु के जातकों की बात करते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके तीसरे में है, राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और शुक्र के प्रभाव में है आप। सफेद नमक एक चुटकी ले लीजिए और अपने सर के ऊपर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज घुमा करके किसी पौधे की जड़ में डाल दीजिएगा, इससे फायदा आपको मिलेगा। और भविष्य को लेकर के कोई कार्य है, योजना है, उस पर कार्य करिए। उच्चाधिकारियों से बातचीत करने के लिए दिन बढ़िया है। परिवार से जुड़ी कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। परिवार से जुड़ा कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। किसी से मुलाकात, बातचीत, मीटिंग इत्यादि के लिए दिन बढ़िया है।
बाकी देखा जाए तो आज दिन ठीक है, आपका सहयोग दे करने वाला है दिन। किसी बात को लेकर के मन में घुटन थी, टेंशन थी या परेशानी थी, वो परेशानी दूर होगी। इस मामले में दिन शुभ है। व्यापारियों को अच्छा रहने वाला दिन फायदा देगा। कहीं से पैसा कर्ज लेने वाले थे, प्रयास कर रहे थे, कर्ज नहीं मिल पा रहा था, वो कर्ज मिलेगा। बाकी जो भी काम होगा सब हो जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जल्दबाजी मत करिए, रिश्तों के मामले में जल्दबाजी मत करिए, नहीं तो आपका रिश्ता खराब होगा, रिश्ते टूटेंगे। वाहन चलाते समय भी जरा सावधानी बरतिएगा। प्रेमी से अपने मन की बात कह सकते हैं, प्रेमी की ओर से कोई उपहार आपको मिलने वाला है। और विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा, श्रेष्ठ परिणाम लेकर के आ रहा है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अगर देखें तो स्वास्थ्य में अगर कोई परेशानी है तो सुधार आपको देखने को मिलेगा। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश भी आप करिए। मकर के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज दूसरे में है और देखा जाए तो राहु के प्रभाव में, चंद्रमा राहु के ही प्रभाव में है आप। लेकिन ध्यान रखना है कुछ चीजों का। सबसे पहले तो प्रातःकाल मध्यमा उंगली से काजल का टीका नाभि के पास लगा लीजिएगा। एक, मद्यपान मांसाहार से बिल्कुल दूरी बनाकर के रखिएगा, झूठ बोलने से बचिएगा। बाकी आर्थिक दृष्टिकोण से दिन है ठीक। परिवार के मध्य कलह की स्थिति उत्पन्न होने वाली है। हालांकि किसी पुराने दोस्त से मुलाकात करने के लिए दिन अच्छा है। मित्र की मदद से आपके रुके हुए काम बनेंगे। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, दिन निवेश के दृष्टिकोण से अच्छा है। बाकी दिन भर अच्छा है तो कोई भी योजना आपके मन में है या कोई योजना आपके सम्मुख आती है जिस पर आपको बड़ा फैसला करना है तो करिए, दिन अच्छा है। किसी मित्र की सहायता से या मित्र की सलाह से आपका काम बनेगा। घर में कोई मरम्मत या कोई बड़ा बदलाव कराने वाले हैं, घर में कोई काम कराने वाले हैं तो करा सकते हैं, परेशानियां नहीं आने वाली। और हां, जीवन साथी के साथ सामंजस्य बिठाने की कोशिश करिएगा। शाम होते होते परिवार के मध्य तनाव और विवाद की स्थिति दिखाई पड़ रही, इसे संभाल लीजिए तो आज का दिन आपका बहुत बढ़िया है। घर के मध्य कलह की स्थिति न उत्पन्न हो। दाम्पत्य जीवन में भी कलह की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। जीवन साथी से किसी बात को लेकर के गलतफहमी उत्पन्न हो जाएगी और इसी बात को लेकर के मतभेद होगा। विद्यार्थियों को नकारात्मक विचारधारा त्यागनी होगी और मन पढ़ाई में लगाना होगा। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत दिखाई पड़ रही है और गले में दर्द की शिकायत दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए आज एक और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप कर सकते हैं, जानकार किराए से करें, ज्यादा अच्छा है। कुंभ के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि पर होना, राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और मंगल के प्रभाव में है आप। एक काम करना है, लाल मिर्च के नौ दाने लेकर के सूर्य को अर्घ की तरह अर्पित करना है। यह काम आप करिए, इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा। मंगल के प्रभाव को थोड़ा सा नियंत्रण में कर दीजिए, मीठा बोलने का प्रयत्न करिए, कम बोलिए, कड़वी वाणी का प्रयोग मत करिए। स्वास्थ्य का आपने ख्याल रखिएगा। धन की चिंता थोड़ी सताने वाली है आपको, परंतु एक बात क्या है जो आपके पक्ष में है कि आपका कोई काम नहीं रुकेगा।
किसी पुरानी बात को लेकर के मन में चिंता है तो वो चिंता दूर हो जाएगी। दिन सहज है, फायदा देने वाला है। कार्यक्षेत्र में किसी भी तरह का कोई विवाद या परेशानी थी वो दूर होने वाली है। व्यापारियों को व्यापार में सफलता मिलेगी। कोर्ट कचहरी से संबंधित यदि आपकी कोई परेशानी चल रही थी तो वो दूर होगी। बस इतना ध्यान रखिएगा कि कहीं भी रहिए, दूसरों की बात को जरा ध्यान से सुनिए। बिना बात को ध्यान से सुने किसी भी नतीजे पर मत पहुंचिए। जल्दबाजी में कोई फैसला मत करिए। जरूरत से ज्यादा बोलने से बचिए और जीवन साथी के साथ अच्छा आपको समय बीतेगा। जीवन साथी से प्यार सम्मान मिलेगा, रिश्ते में गहराई आएगी। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में वैसे कोई परेशानी नहीं, भाग दौड़ के चलते थोड़ी थकान आपको महसूस होगी। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश आप करें। और मीन की बात करूं तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज बारहवें में होना, ये चंद्रमा आज राहु के नक्षत्र में है और आप पर शुक्र का विशेष प्रभाव है। सबसे पहले तो आप एक इत्र या गुलाब जल की शीशी देवी के मंदिर में जाकर के आज अवश्य दान कर दीजिए। सफेद रंग का वस्त्र भी दान किया जा सकता है, इससे फायदा मिलेगा। बाकी देखा जाए तो कार्यक्षेत्र में जरा संभल करके रहना होगा। काम आपके पूरे अवश्य होंगे, लेकिन छोटी मोटी बाधाएं परेशानी आती रहेंगी। धन लाभ कम होगा, व्यय की स्थिति अत्यधिक होगी। अच्छी बात यह है कि ये जो व्यय होगा खुद पर ही होने वाला है। नौकरी पेशा लोगों के लिए समय साधारणतया अनुकूल है। पदोन्नति के लिए यदि प्रयत्नशील थे या ट्रांसफर के लिए प्रयत्नशील थे तो ये काम आपका बन सकता है। आज ही हो जाए जरूरी नहीं है, परंतु आपका ये काम बनेगा। आपका अप, अपना कोई मित्र आपके लिए आज बेहद सहयोगी होने वाला है। पूर्व से चला आ रहा कोई विवाद, कोई उलझन या कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई मसला है तो उसमें आज दिन आपके पक्ष में दिखाई पड़ रहा है। उस मामले में जो भी रुकावटें परेशानियां आ रही थी वो खत्म होंगी। संतान पक्ष से कोई खुशखबरी मिलने वाली है। संतान की शिक्षा को लेकर के यदि आप परेशान थे तो आपकी ये चिंता, ये परेशानी दूर होगी। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा, परंतु लापरवाही में कोई फैसला मत करिएगा, नहीं तो आपका नुकसान हो जाएगा। लापरवाही में, हड़बड़ी में लिया गया फैसला आपको मुसीबत में डाल सकता है। प्रेम संबंध के मामले में दिन मिला जुला दिखाई पड़ रहा है। विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत के अनुकूल सफलता मिलते दिखाई नहीं पड़ रही और स्वास्थ्य के मामले में अनिद्रा, अपच और एक मानसिक अशांति के साथ साथ अज्ञात भय, ये आज आपके लिए मुझे दिखाई पड़ रहा है। लकी अंक आपके लिए आज तीन है और लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। निवेश आप ना करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।